जय हिंद दोस्तों, मैं हूं Rakesh foji. दोस्तों आज के वीडियो में हम बात करेंगे cisf के अंदर जो अभी कांस्टेबल fireman के पदों की जो भर्ती निकली हुई है, इसके अंदर जब एक जवान का सिलेक्शन हो जाता है तो जवान को ट्रेनिंग के दौरान कितनी सैलरी मिलेगी, ट्रेनिंग के बाद में उस जवान को कितनी सैलरी मिलती है, यानी कि एक जो आपकी बेसिक पे होती है उसके अलावा आपको कौन-कौन से अलाउंस cisf के अंदर मिलते हैं, तो इस वीडियो के माध्यम से आपको पूरी जानकारी मिलेगी। अगर आप चैनल पे पहली बार आए हैं, चैनल को subscribe कर लें, वीडियो को लाइक नहीं किया लाइक कर लें। इसके अलावा अगर आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन का लिंक मिल जाएगा, वहां से जुड़ सकते हैं। और आपका कोई डाउट हो तो आप मुझे टेलीग्राम पे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। तो दोस्तों हम बात करें सैलरी की, तो cisf के अंदर आप भर्ती हो रहे कांस्टेबल fireman पद से। इसके अलावा चाहे आप कांस्टेबल ट्रेड्समैन से भर्ती हो जाओ, चाहे कांस्टेबल आप जीडी से भर्ती हो जाओ, जो कांस्टेबल की जो रैंक होगी सैलरी सेम रहेगी। क्योंकि ये भी एक प्रकार से किसी कई लोगों का डाउट रहता है कि सर जीडी से अगर भर्ती होंगे तो कितनी सैलरी मिलेगी, अगर ट्रेड्समैन से भर्ती होंगे तो कितनी सैलरी मिलेगी। आप अगर आपकी रैंक कांस्टेबल से भर्ती हो गए, आप रैंक कांस्टेबल है तो चाहे वो आप ट्रेड्समैन है, टेक्निकल ट्रेड से है, चाहे आप जीडी से हैं, सैलरी सबकी सेम रहेगी। अब सैलरी की बात करें तो जो बेसिक पे होती है वो 21,700 से स्टार्ट होती है। या आपने नोटिफिकेशन में भी देखा होगा जो कांस्टेबल की जो सैलरी होती है, ग्रेड वेतनमान होता है, वो 21,700 स्टार्ट होता है। उसके बाद 21,700 के ऊपर जितनी परसेंटेज जो अलाउंस जो भारत सरकार के केंद्र सरकार के कर्मचारियों को मिल रहे हैं वो आपके 21,700 के ऊपर लागू होंगे। यानी कोई अलाउंस आपका 9% है, कोई 18% है, कोई 31% है, जो भी परसेंटेज है वो आपकी 21,700 पे लागू होगी। जैसे आपकी बेसिक पे हर साल आपकी बढ़ती रहती है, अब भले एक साल के बाद आपकी बेसिक पे बढ़ेगी तो उसी हिसाब से फिर आपकी जो अलाउंस का परसेंटेज है वो भी लगेगा, तो आपकी सैलरी उसी हिसाब से बढ़ती रहेगी। तो अभी जैसे आप भर्ती होते हैं हम उसकी बात करें तो आपको बेसिक पे मिलती 21,700, उसके बाद 21,700 पे आपको 31% अभी डीए मिल रहा है, यानी कि जिसको महंगाई भत्ता बोला जाता है, तो अभी वर्तमान में 31% मिल रहा है। तो 21,700 पे मान लो आपको 31% महंगाई भत्ता मिलता है तो लगभग 6,727 ऐसे समथिंग आपका महंगाई भत्ता बन जाएगा। तो आपकी बेसिक पे और डीए दोनों मिला के लगभग आपकी 28,500 सैलरी बन गई। इसके बाद में आपको मिलता है HRA, यानी कि हाउस रेंट अलाउंस। ये आप फैमिली अगर साथ में रखे हैं आपकी ड्यूटी पैलेस के ऊपर और आपने सरकारी क्वार्टर ले रखा है तो आपको नहीं मिलेगा, लेकिन आप ट्रेनिंग के दौरान तो फैमिली रखते नहीं है, तो आपका जो गृह क्षेत्र यानी कि जहाँ से आप बिलोंग करते हैं, जो आपने डॉक्यूमेंट्स लगाए हैं वो किस category के अंदर आता है, क्योंकि जो भारत के सभी शहरों को, ग्रामीण क्षेत्रों को तीन category में बांटा है, X category, Y category, Z category. तो जो एक्स category के अंदर जो शहर आता है उनको 27% HRA मिल रहा है फिलहाल, उसके बाद वाई category को 18%, जेड category को 9%। अगर आपको नहीं पता कि आपका शहर किस category में आ रहा है तो डिस्क्रिप्शन में एक वीडियो मिल जाएगा, मैंने एक पहले से वीडियो बना रखा है जिसके अंदर सभी शहरों को आपके बारे में, आपको इस बारे में जानकारी मिल जाएगी कि आपका शहर किस category में आता है। तो हम मानते हैं कि मान लो एक जवान मैक्सिमम फोर्स के अंदर 90 प्लस परसेंट जवान ग्रामीण क्षेत्र से बिलोंग करते हैं जो 9% के अंदर आता है। तो मान लो 9% के अंदर भी आपका घर आता है तो आपको इक्कीस हज़ार सात सौ का नौ परसेंट आपको HRA मिल जाता है, जो लगभग दो हज़ार के समथिंग बन जाता है। तो आपकी बेसिक पे, डीए और HRA तीनों मिला के लगभग साढ़े तीस हज़ार रुपये बन जाते हैं। इसके बाद आता है आपको ration money. Central armed police force के अंदर राशन फ्री नहीं होता है, जैसे आर्मी, नेवी, एयरफोर्स के जवानों को राशन फ्री मिलता है, जबकि सेंट्रल आर्मड पुलिस फोर्स के जवानों को राशन मनी के रूप में आपके अकाउंट में एक अमाउंट आता है। तो आपको एक दिन का एक सौ सत्रह रुपये उनतीस पैसा आपको राशन मनी मिलती है, यानी कि लगभग तीन हज़ार पाँच सौ आपको राशन मनी मिल गई। तो साढ़े तीस हज़ार रुपये तो आपके बेसिक पे, डी ए, HRA ये करके बन गए थे और आपको लगभग साढ़े तीन हज़ार रुपये ये बन गया। तो दोनों मिला के लगभग आपकी चौंतीस हज़ार सैलरी क्रॉस कर गई। उसके बाद आपको छोटा मोटा अलाउंस, रम अलाउंस हो गया, सोप अलाउंस हो गया, वॉशिंग अलाउंस हो गया, हेयर अलाउंस हो गया, हेयर कटिंग अलाउंस, ऐसे करके पाँच सात सौ रुपये और मिल जाता है। लगभग आपकी साढ़े चौंतीस हज़ार रुपये सैलरी समथिंग बन जाती है। इसके अंदर आपकी कटौती होती है दस परसेंट आपका DCPS का यानी बेसिक पे का, और डीए का दस परसेंट करता है। आपका टोटल सैलरी का दस परसेंट नहीं करता, सिर्फ बेसिक पे का डीए का दस परसेंट करता है, तो लगभग अट्ठाईस सौ रुपये आपकी कटौती हो जाती है। तो ये लगभग काट पीट के आपकी जैसे ही आप ज्वाइन कर लेते हैं ड्यूटी, जो आपकी ट्रेनिंग स्टार्ट हुई नहीं हुई है, लगभग आपकी इकतीस से बत्तीस हज़ार सैलरी आपकी अकाउंट में आ जाती है। तो ये तो जो सैलरी आपको मिलनी मिलनी है, चाहे आप ट्रेनिंग कर रहे हैं, ट्रेनिंग नहीं कर रहे हैं, आप विदाउट ट्रेनिंग आप किसी भी सेंटर के अंदर ड्यूटी ज्वाइन कर ली, तो ये सैलरी तो आपको मिलेगी मिलेगी। इसके बाद डिपेंड करेगा सैलरी आपकी पोस्टिंग पैलेस पे कि आपकी जो पोस्टिंग वो किस क्षेत्र में हुई है। मान लो आपकी पोस्टिंग छत्तीसगढ़ के अंदर जैसे एल डब्ल्यू एरिया है, वहाँ पे कोई cisf का कैंप है, वहाँ पे आपकी तैनाती ट्रेनिंग कंप्लीट करते हैं आपकी तैनाती वहाँ हो जाती है, तो सत्रह हज़ार तीन सौ रुपये आपको अलाउंस मिलेगा वहाँ पे। तो लगभग आपकी फिफ्टी थाउजेंड क्रॉस कर जाएगी ट्रेनिंग कंप्लीट करते सैलरी। लेकिन अगर उसके अपोजिट आपकी जैसे जो पोस्टिंग होती है थोड़े हार्ड एरिया में, नहीं ज़्यादा हार्ड एरिया में नहीं, वहाँ पे टीपीटी मिलती है, तो उस क्षेत्र के हिसाब से, सिटी के हिसाब से आपको टीपीटी मिलेगी। या जो हार्ड जो रिस्क अलाउंस मिलता है वो एक नॉर्मल मतलब मीडियम क्लास का है, तो जहाँ पे नौ हज़ार सात सौ के आसपास रिस्क अलाउंस है वो मिलेगा। तो वो डिपेंड करेगा आपकी पोस्टिंग पैलेस के ऊपर कि आपकी पोस्टिंग किस क्षेत्र में होती है, उसी प्रकार से आपको वो अलाउंसेज वगैरह वहाँ पे लागू है, जीडी के जवानों को मिलते वही आपको मिलेंगे, तो वो सैलरी आपकी वो बन जाएगी। लेकिन ये लगभग बत्तीस तैंतीस हज़ार कट पिटने के बाद में ये सैलरी तो आप जिस दिन से भर्ती होगे उसी दिन से आपको मिलनी स्टार्ट हो जाएगी। दोस्तों यही थी एक सैलरी के संबंध में छोटी सी जानकारी। अगर जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।